Hello and what's up beautiful people and beloved students, how are you all? Myself Shamim. उम्मीद करता हूं कि सब लोग अच्छे से होंगे और सबकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Arya samaj को। Arya samaj के जो ऑब्जेक्टिव्स थे, मेन प्रिंसिपल्स थी, मेन टीचिंग्स थी, वो हम पढ़ने वाले हैं और किसने फाउंड किया उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ने वाले हैं। I hope कि आपने पुरानी वीडियो सारी देखी होंगी, अच्छे से समझ में आया होगा, ये सीक्वेंस में चल रहे होंगे, एक स्ट्रीक मेंटेन की होगी। अगर आपने वो नहीं देखी है तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, वहां पर आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिलेगी, आप वहां से सारे के सारे videos one by one sequence के साथ देख सकते हैं। आप हमारा watsaap group भी ज्वाइन कर ले, जहां पे आपको स्टडी मटेरियल और नोटिफिकेशंस अपडेट्स मिलती रहती हैं। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं, Arya samaj को पढ़ते हैं और नेक्स्ट वीडियो में फिर हम, आ, सर, सर सैयद अहमद खान जो अलीगढ़ मूवमेंट है उसको स्टार्ट करेंगे। Swami Dayananda Saraswati founded the Hindu reform organisation called Arya Samaj on 7 April 1875 in Bombay. सबसे पहले आपको यह पॉइंट याद रखना है कि Arya samaj के फाउंडर कौन थे? कौन थे? स्वामी दयानंदा सरस्वती। कभी इतना भी क्वेश्चन पूछा जाता है छोटा सा, who was the founder of Arya Samaj, तो आपको इतना ही लिखना है, Swami Dayananda Saraswati was the founder of Arya Samaj. Okay, तो आपको दो मार्क्स मिल जाएंगे। जो शॉर्ट आंसर का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है तो आप यहां से आसानी से निकाल सकते हैं। तो ये Arya samaj जो थी ये एक हिंदू रिफॉर्म ऑर्गेनाइजेशन थी। क्या थी? हिंदू रिफॉर्म ऑर्गेनाइजेशन, जो कि हम पढ़ ही रहे हैं, चैप्टर का नाम ही है socio reform religious movements. तो इसमें ये हिंदू रिफॉर्म ऑर्गेनाइजेशन थी Arya samaj, ये फाउंड की थी स्वामी दयानंदा सरस्वती ने। कब? 7 अप्रैल 1875 ईस्वी में। कहां? बॉम्बे में। He believed the Vedas were the source of true knowledge. इनका ये मानना था कि वेदास जो हैं, जैसे हमारे पास चार वेदास हैं, ठीक है, ऋग्वेदा है, सामवेदा, यजुर्वेदा एंड अथर्ववेदा। इनका मानना था कि ये जो चार वेदास हैं ये सोर्स हैं ट्रू नॉलेज की, जो हकीकी तालीम है, सच्ची तालीम है, उसका जो सोर्स है वो वही वेदास हैं, हमें इन वेदास को पढ़ना चाहिए। His motto was back to Vedas. इसका ये मोटो था, इनका ये मकसद था कि हमें वापस वेदास पे जाना चाहिए, हमें वेदास को पढ़ना चाहिए, उनको एक्सप्लोर करना चाहिए, उनमें जो इंफॉर्मेशन है वो 100% रियल है। ये किनका कहना था? शाबाश, स्वामी दयानंदा सरस्वती का। The Arya Samaj, though founded in Bombay, became very popular in Punjab and spread its influence to other parts of India. कहते हैं कि जो Arya samaj थी ये फाउंड तो बॉम्बे में हुई, लेकिन ये पावरफुल हुई पंजाब के अंदर और धीरे-धीरे ये फिर इंडिया के सारे पार्ट्स में पहुंच गई, स्प्रेड हो गई। Hundreds of Arya Samaj patriots including Lala Lajpat Rai took part in the Indian freedom struggle. कई सारे जो पैट्राइट्स थे, जिनमें Arya samaj में एक पैट्राइट जिनका यहाँ पे जिक्र किया गया लाला लाजपत राय थे, इन्होंने फ्रीडम, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल्स में भी पार्ट लिया है। इन्होंने हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए भी जदोजहद की है। तो चलिए अब हम देखते हैं मेन प्रिंसिपल्स क्या थी, मेन टीचिंग्स क्या थी Arya samaj की। Arya samaj का कहना क्या था? सबसे पहले Arya Samaj preached the existence of one god who has to be worshipped not in the form of image but as a spirit. देखिए पिछली वीडियो में हमने ब्राह्मो समाज पढ़ा, उसमें भी ये पॉइंट कॉमन था। वेदी, वैदिक लिटरेचर में हमने पढ़ा, उसमें भी ये पॉइंट कॉमन था। कुरान में भी ये पॉइंट है, बाइबल में भी, हर जगह पे ये पॉइंट है। ठीक है, इस चीज को हमें समझना चाहिए कि Arya samaj भी यही प्रीच करता है, यही टीचिंग्स देता है कि एक ही गॉड है।
भगवान अल्लाह एक ही है, क्रिएटर एक ही है, ठीक है, एग्जिस्टेंस उसकी एक ही है। Who has to be worship, जिसको हमें वर्शिप करना चाहिए, not in the form of image, image की फॉर्म में नहीं, ठीक है। हमें, हम उसकी मूर्तियां बनाएंगे, हम उसकी आइडल्स बनाएंगे, शक्लें बनाएंगे और पूजा करेंगे, नहीं, वो नहीं करना चाहिए। बट एज ए स्पिरिट हमें रूहानी तौर पर उसकी इबादत करनी चाहिए, जैसे मुसलमान हम लोग करते हैं, हम ये मानते हैं कि क्रिएटर एक ही है, अल्लाह एक ही है, गॉड एक ही है, हम एज ए स्पिरिट उसकी इबादत करते हैं। Vedas are the source of knowledge, Vedas जो है सोर्स ऑफ नॉलेज है, ठीक है। इनका ये कहना था कि वेदा, वेदा से हमें, वेद, वैदिक लिटरेचर से हमें कहीं सोर्स, ये नॉलेज मिलती है, और वो भी true knowledge. It is the duty of every Hindu to study them, और ये ड्यूटी है हर एक हिंदू की कि वो वेदास को पढ़े। One should accept truth and reject falsehood. हमें क्या करना चाहिए? ट्रूथ एक्सेप्ट करना चाहिए, हर किसी को जो सच्चा स, सच होगा, भलाई होगी, उसको एक्सेप्ट करना चाहिए, और वो जो फॉल्सहुड होगा, जो गलत काम होंगे या झूठ होगा, उसको हमें रिजेक्ट करना चाहिए। जो रिचुअल्स हैं या जो कस्टम्स हैं, जो फॉल्सहुड हैं, हमें उसको रिजेक्ट करना चाहिए। जो कहीं पे मेंशन नहीं है, जिनका कोई ताल्लुक नहीं है किसी चीज़ के साथ, हमें उसको रिजेक्ट करना चाहिए, और जो हकीकत है, जो ट्रूथ है, हमें उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। Everybody should be treated with love, हर किसी को लव के साथ, प्यार के साथ ट्रीट करना चाहिए, हर किसी के, के साथ मोहब्बत से पेश आना चाहिए। It opposes child marriage, ये चाइल्ड मैरिज को भी अपोज करते थे, कहते कि छोटे छोटे बच्चों की शादी नहीं कर देनी चाहिए, ठीक है। It opposed caste distinctions and social inequalities, ये कॉमन पॉइंट है हर जगह पे, ठीक है। कास्ट डिस्टिंक्शंस को भी अपोज करते थे, ठीक है। जात पात, इसमें भेदभाव रखना इसको, और सोशल इनइक्वालिटी जो है, जो समाज में इनइक्वालिटी प्रिवेल हो रही है, उसको ये अपोज कर रहे थे। It encouraged widow remarriage, ये ब्राह्मण समाज में भी कॉमन पॉइंट था, यहां पे भी है, ठीक है। इन्होंने विडो रीमैरिज को भी एनकरेज किया है। One should act according to what is true, हर एक को क्या करना चाहिए, उसी तरीके से बिहेव करना चाहिए, एक्ट करना चाहिए कि जिस तरीके से वो सही हो। यहाँ इसका मैं सिंपली मतलब बता दूं कि हर एक को सच्चाई का, भलाई का साथ देना चाहिए। The society should aim at physical, mental and spiritual development through the means of physical science and true worship. Society को क्या करना चाहिए? फिजिकल, मेंटल और स्पिरिचुअल डेवलपमेंट लानी चाहिए अपने अंदर। हर एक मेंबर को सोसाइटी में अपने अंदर physical development, physical fitness, mental fitness या स्पिरिचुअल फिटनेस या डेवलपमेंट आनी चाहिए। और वो कैसे आएगी? फिजिकल साइंस से और ट्रू वर्शिप से। जब हम इबादत करेंगे, हम स्पिरिट वर्शिप करेंगे, हम फिजिकल साइंस पढ़ेंगे और फिजिकल साइंस को आ, हम प्रैक्टिकली करेंगे, तो हम फिजिकली फिट रह सकते हैं, मेंटली फिट रह सकते हैं और हमारा स्पिरिचुअल पावर भी बढ़ सकता है, स्पिरिचुअल डेवलपमेंट भी होगी। ये प्रीचिंग थी, ये कुछ प्रिंसिपल्स थे Arya samaj के। सो गाइज, आई होप कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं सईद अहमद खान एंड अलीगढ़ मूवमेंट। उस वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए आपको पास वाला बेल आइकन भी प्रेस कर देना पड़ेगा, ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन पहले मिल जाए।